Freelancing आजकर ये बहुत ज़्यादा common option बन गया है College students हो, job करने वाले लोग हो, unemployed लोग हो, housewives हो, या कोई भी हो हर एक इंसान freelancer बनना चाता है अपने मन चाहे काम को करना चाता है, अपने मन चाहे time पर करना चाता है, अपने मन चाहे हिसाब से करना चाता है एक तो देखो या तुम लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हो, चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करो, मैं बात नहीं करोगा तुम लोगा जफिरेस करोगा एक सवाल जो हर एक इंसान की दिमाग में आता है, जब भी हम रेज्यूमे के बारे में बात करते हैं कि भाई, हमारा रेज्यूमे होना कैसा चाहिए और अगर कोठी बंगलेवाज से पूछोगे, तो इतना रंग बे रंगा बना देंगे उसको, मानों किसी बच्चे की कलरिंग बुक है, तो चोड़ों ये देखते हैं कि ये दोनों तरीके क्या-क्या दरशात है, इनके फायरे, नुकसान और Ultimately, सबसे important सवाल की आपका resume कैसा होना चाहिए एक formal resume बहुत ही जादा basic resume होता है, जिसमें of course आपकी basic details होती है, education, experience, achievements और परस, एकदम precise, एकदम to the point, इसके कुछ advantages होता है, ये बहुत ही simple और formal होता है, इसमें कोई risk नहीं होता है कि गलत information पहुँच जाएगी, इसके काफी सेरे templates आपको मिल जाते हैं, क्योंकि काफी सदिय उसे यही format चलते हैं, सामने वाले के लिए समझना बहुत ही easy हो जाता है, क्योंकि बहुत easy तरीके से हर एक lean mentioned होती है, पर इसके disadvantages भी हैं, अब क्योंकि ये बहुत ही जादा common है, इसका मलत हर एक recruiter को आप ही के जैसे resume हाजारों मिलते हैं, उनके लिए आपकी resume को थोड़ा सा different पाना बहुत ही जादा tough होता है, बहुत कम chances होते हैं कि आप शायद इस resume के जरीए आगे बढ़ पाएंगे, और ये resume किसी भी चीज़ को highlight नहीं करते हैं, इसका मतलब आपको attention grab करना है तो वो तो आप भूली जाओ, ये तो बात होगी former resume के, अब बात करते हैं modern resume के बारे मे ये काफी जादा graphically और aesthetically pleasing होता है, preferably minimalist होता है, पर अगर आप चाहो तो colors, design, elements को अलग-अलग use करते हुआ, अलग-अलग section को काफी distinguished बना सकते हैं, आप किसी भी free software जैसे की canva या और भी किसी software में काफी easily इसको खुद बना सकते हैं, इसके कुछ advantages है, can potentially be very pleasing, ये main points को highlight करता है ये एक formal resume से जादा content को include कर सकता है, ये recruiter को impress करने के लिए काफी impactful हो सकता है, ये आपके passion, dedication और creativity को दर्शाता है, ये आपको stand out कर सकता है बाकी सारे resumes से, और क्योंकि ये stand out करेगा तो of course recruiter will remember you in most cases, अब of course इसके disadvantages भी हैं, high risk but high reward, काफी cases में थोड़ा से embarrassing हो सकता है अगर ही किया तो, काफी cases में recruiter will focus more on the design than the content, और अगर ऐसा हुआ तो definitely आपके purpose की दो bandwidth जाएगी, जो लोग एक formal resume में ज़्यादा believe करते हैं, वो आपको straight away reject कर देंगे, तो formal resume में और modern resume में दोनों के बारे में आपको मालूम है, अब इन दोनों में से बहतर resume कौन सा होता है, ये को म conventional jobs है, जहाँ पर creativity की इतनी ज़्यादा requirement नहीं होती है, तो I would always suggest you to stay with the formal resume में, और उसी के साथ में you will have to make sure कि आप formal resume में कुछ ना कुछ करके, fonts को change करके, bold करके, highlight करके, जो specific चीज़ें हैं, जो आप चाहते हैं कि सामने highlight हो आपने resume में, वो आप definitely करें, अगर आप लोग चाहत बिलो या फिर इस वीडियो पर 1000 likes हो जाएंगे, I'll do that video, वहीं पर अगर आपका job है, जहाँ पर creativity की ज़्यादा requirement है, as a freelancer आप काम कर रहे हैं, या फिर जो company है, वो काफी cool सा work environment रखती है, तो वहाँ पर आप definitely ऐसी जीज़े try कर सकते हैं to stand out, तो इस video में से इतना ही share करना च कीपस लेंगे